जब बीजेपी के सांसद ने रेल मंत्री को लिखी चिट्ठी तो उसके बाद आनन फानन में रेलवे का महकमा पूरी तरीके से जागरूक हो गया और उसके बाद देखिए किस तरीके से पानी निकाला गया। और यहाँ पर जो अंडरपास आप देख रहे हैं, उसको आप देखकर समझ सकते हैं कि रेलवे काम तो कर सकती है, लेकिन दिक्कत क्या है, अफसर लापरवाह हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये पानी निकाला गया, उसके बाद की स्थिति है। और इससे पहले इन सभी जगहों पर पानी भर चुका था। जो अंडरपास हैं, अंडरपास के नीचे पूरी व्यवस्था करने का काम रेलवे का होता है। तो यहाँ देश भर में जितनी भी रेलवे क्रॉसिंग है उनको हटाने का काम चल रहा है और उनकी जगह अंडरपास बनाए जा रहे हैं। लेकिन देश के अलग-अलग इलाकों में जो अंडरपास बनाए गए हैं उनमें जब बारिश होती है तो पानी भर जाता है और पानी भर जाता है तो लोगों को इतनी दिक्कत होती है कि वो इधर से उधर नहीं जा सकते हैं, या तो इसी पानी में डूब कर जाएं, इस तरीके की स्थिति बनती है। हम आपको बता दें, जो मेरठ हापुड़ के सांसद हैं राजेंद्र अग्रवाल, उन्होंने तीन अगस्त को एक चिट्ठी लिखी, उसमें इस समस्या को सही तरीके से उन्होंने रखा कि बार-बार सांसद उठाते हैं लेकिन अभी तक इस समस्या का समाधान ही नहीं हुआ। उन्होंने रेल मंत्री को लिखा और कहा स्थायी समाधान के लिए वाटर हार्वेस्टिंग का प्रयोग किया जाए और उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र का भी हवाला दिया और कहा मुरादाबाद मंडल के जो प्रबंधक हैं, यानी डीआरएम की बात कर रहे हैं, उनसे बात की लेकिन उसके बाद भी काम नहीं हुआ। ये चिट्ठी लिखकर उन्होंने गुस्से में लिखा कि कार्रवाई की जाए और उसी के बाद हम कह सकते हैं कि रेलवे के अधिकारियों ने आनन फानन में ये जो अंडरपास हैं उनको साफ किया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं देश के अलग-अलग इलाकों की अगर हम बात करें तो कई जगहों पर स्थिति बड़ी अच्छी नहीं है और कई बार ऐसा होता है कि जो रेलवे के अधिकारी हैं वो इस पर ध्यान नहीं देते हैं, चाहे वो अगर हम बात करें राजस्थान की हो या दूसरी जगहों की बात हो। और यहाँ एक और चीज़ बता दूं कि आने वाले समय में जितने भी लेवल क्रॉसिंग हैं उन सबको ख़त्म करने का लक्ष्य लिया गया है, लिहाजा इस पर ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है कि अंडरपास बनाए जाएं जिससे रेलवे की जो स्पीड है उसमें कोई कमी ना आए। लेकिन इसके साथ ये ध्यान रखना भी ज़रूरी है जो आम पब्लिक है, आम जनता है, उसको परेशानी ना हो, उसको दिक्कत ना हो, तो इसका पूरा ध्यान रखा जाना है। और इसी के मद्देनज़र सबकी नज़र रहती है रेलवे पर, क्योंकि अंडरपास जहाँ पर बनते हैं वहाँ नीचे का जो काम है, यानी रेल पटरी के जस्ट नीचे की जो जगह है वो कहीं ना कहीं उसमें उस पर रेलवे को काम करना होता है। तो ऐसे में अगर अंडरपास में पानी भर जाएगा तो आम आदमी को बड़ी परेशानी होती है और इसी वजह से हम कह सकते हैं कि ये कार्रवाई की गई और तुरंत जो है आनन फानन में जगह जगह से पानी निकाला गया। तो और जगहों पर भी इसी तरीके से कार्रवाई की जानी चाहिए।